Hello aspirants, this is Zaheer and welcome you back to SSBCrackExams. Russia-Ukraine Black Sea Grain Deal अब हॉल्ट हो चुका हुआ है क्योंकि रशिया ने खुद को इस डील से विथड्रॉ किया हुआ है। आज के इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि दरअसल ये डील थी किस बारे में, क्यों इसे इतना इंपॉर्टेंट माना जा रहा था और रशिया ने खुद को इस डील से विथड्रॉ क्यों किया, क्या-क्या रिकमेंडेशंस पूरे नहीं किए गए जिसके चलते रशिया ने इस डील से विथड्रॉ किया, उन सभी के बारे में आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो रिसेंटली न्यूज चैनल में छाया हुआ था कि रशिया ने अनाउंस किया कि वो, अ, ब्लैक सी का जो ग्रेन डील है उसमें से खुद को विड्रॉ कर रहे हैं, उस पार्टिसिपेशन को यहाँ पर हॉल्ट कर रहे हैं जो कि यूक्रेनियन ग्रेन्स को अलाउ करता था ब्लैक सी के थ्रू पूरी दुनिया भर में एक्सपोर्ट करने के लिए। और, अ, कहा जा रहा है कि रशिया वालों ने ये एलिगेशन लगाया कि जो कुछ भी हमें यहाँ पर प्रोमिसेस दिए गए थे, अग्रीमेंट्स वगैरह जो बनाए गए थे, उन्हें फुलफिल नहीं किया गया, इंप्लीमेंट उन्हें नहीं किया, इसी के चलते हम इस डील को जो है वो टर्मिनेट कर रहे हैं। लेकिन सच्चाई ये है कि ये डिसीजन जो है वो कपल ऑफ आवर्स बाद में ही आता है जब रशिया की ब्रिज क्रीमिया में यहाँ पर गिरा दी गई थी यूक्रेनियन ड्रोन्स की मदद से। अब एलिगेशन यही लगाया जा रहा है कि इन रिटेलिएशन टू that ये इतना इंपॉर्टेंट सा जो ग्रेन डील हुई थी जिसके तहत ब्लैक सी को इस्तेमाल किया जा रहा था, अ, फूड ग्रेन्स को एक्सपोर्ट करने के लिए, अब उसे रोक दिया जा रहा है। लेकिन रशिया ने यहाँ पर क्लैरिफिकेशन दिया कि क्रीमिया में जो ब्रिज गिराई गई थी रशियन ड्रो-, यूक्रेनियन ड्रोन्स की मदद से, उसका इस डील से कोई लेना देना नहीं है। हमने चंद इंपॉर्टेंट से, अ, अग्रीमेंट्स के चलते जो टर्म्स एंड कंडीशंस दिए थे वो पूरे नहीं किए गए, बिकॉज ऑफ दैट ओनली हम इस डील को अब एंड कर रहे हैं। सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि दरअसल ये डील है क्या। देखिए, Black Sea one of the most important water bodies है। कई सारे इंपॉर्टेंट नेशंस जैसे कि Turkey, रशिया, Ukraine, ये सभी इस ब्लैक सी के आसपास ही हैं और one of the world's largest water body भी आप इसे कह सकते हैं। तो ये ब्लैक सी ग्रेन का इनिशिएटिव जो है वो रशिया और Ukraine के बीच ब्रोकर किया गया था यूएन और Turkey की मदद से। दरअसल यही वो डील है जिसकी मदद से 32.9 million metric tonnes of food जो है वो एक्सपोर्ट किया जा रहा था Ukraine से। देखिए, Ukraine और रशिया वर्ल्ड के one of the largest exporters of food grains है। अब पिछले साल फरवरी के महीने में जब से वॉर हुआ पूरी दुनिया भर में भूखमरी आहिस्ता से स्टार्ट हो गई क्योंकि शॉर्टेज हो रहा था फूड ग्रेन्स का। रशिया और Ukraine दोनों लड़ झगड़ रहे थे और बिकॉज रशिया ने पूरी तरीके से ब्लैक सी में बहुत हाई पेट्रोलिंग किया हुआ था, बिकॉज उसके चलते यहाँ पर एक्सपोर्ट जो Ukraine के थे वो आसानी से नहीं हो रहे थे। सो बिकॉज ऑफ दैट दुनिया भर में फूड ग्रेन्स की इस रिलीफ को प्रोवाइड करने के लिए यूएन और Turkey ने मिलकर ये डील जो है वो ब्रोकर की हुई थी रशिया और Ukraine के बीच। हुआ क्या कि पिछले साल जुलाई के महीने में रशिया के डिफेंस मिनिस्टर और Ukraine के इंफ्रास्ट्रक्चर मिनिस्टर मिले हुए थे Turkey में, और Turkey के प्रेसिडेंट एर्दोगान साहब और यूएन के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस भी वहां पर पहुंचे हुए थे। तो इन चारों ने मिलकर ये डील जो है ब्रोकर की हुई थी और यहाँ पर डिस्कशन ये हुआ और रिजल्ट हमें ये देखने को मिला कि इन रिटर्न Ukraine का ग्रेन जो है वो एक्सपोर्ट होगा, सेफ कॉरिडोर यहाँ पर प्रोवाइड करेगा रशिया, अ, तीन यूक्रेनियन पोर्ट्स की मदद से। एक तो हो गया ओडेसा, यहाँ पर आप उसे देख सकते हैं ओडेसा, अ, यूजनी यहाँ पर आप देख सकते हैं, और तीसरा जो है, अ, कोर्नोमोर्क्स, ये तीन जो है वो मेजर पोर्ट्स हैं जहाँ से अब ब्लैक सी में ब्लैक सी की मदद से फ्रूट ग्रेन जो है Ukraine एक्सपोर्ट कर सकता है। अब इस अग्री के अब इस अब इस अग्रीमेंट के तहत हुआ क्या, एक कोएलिशन का यहाँ पर ग्रुप बनाया जाएगा, टर्किश, यूक्रेनियन और यूएन का स्टाफ यहाँ पर होगा जो कि मॉनिटर करेगा कि किस तरीके से यूक्रेनियन पोर्ट्स में वेजल्स में खासकर फूड ग्रेन्स वगैरह लोड हो रहे हैं, प्री प्लान्ड रूट वगैरह क्या कुछ है ब्लैक सी में जिसकी मदद से ये एक्सपोर्ट्स वगैरह होंगे, क्योंकि ये ऐसा रीजन था जहाँ पर Ukraine और रशियन फोर्सेस हेवीली माइंड थे। और साथ ही साथ यहाँ पर यूक्रेनियन साइड ने एक्सेप्ट ये किया कि हम जो है ना सेफ पैसेज आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको बताएंगे कि रूट्स वगैरह क्या क्या होंगे। तो उसी के चलते यूक्रेनियन पायलट वेजल्स जो है गाइड करेंगे कमर्शियल व्हीकल्स को कि वो कोस्ट लाइन के उस उस एरिया से जा सके जहां पर सेफ जोन्स माने जा रहे हैं। और इन रिटर्न होगा भी क्या कि जो कोई भी वेजल्स, कमर्शियल वेजल्स यहाँ पर Ukraine में एंटर होने को देख रहे हैं वो सुपरवाइज किए जाएंगे कि क्या कुछ वो वेपन्स तो नहीं कैरी कर रहे हैं। तो ये Russia और Ukraine के बीच सेफ्टी बनाए रखने के लिए इस तरीके की डील जो है वो ब्रोकर की जा चुकी हुई थी। अब ऑब्जेक्टिव क्या था इस अकॉर्ड का? देखिए, सिंस फरवरी 24 जब Russia ने फुल फ्लेज इन्वेशन जारी किया Ukraine पर, तो सिंस then black सी में ब्लॉकेड हमें देखने को मिल रहा है और Russia और Ukraine के जो एक्सपोर्ट्स हैं फूड ग्रेन्स के वो प्री वॉर लेवल के वन सिक्स्थ लेवल पर गिर गए। अब जो कि Russia और Ukraine दोनों ही लार्जेस्ट एक्सपोर्टर हैं ग्रेन के, so because of that grains के, फूड ग्रेन्स के प्राइसेस जो वो ड्रामेटिकली दुनिया में हाई होने लग गए। और ये डील साइन करवाई गई थी कि फेमाइन जैसा एक हालत हमें देखने को ना मिले, तो more wheat, more sunflower, more fertilizers वगैरह वर्ल्ड मार्केट्स में इंजेक्ट हो सके, ह्यूमैनिटेरियन नीड्स को भी हम फुलफिल कर सकें, क्योंकि बहुत ही अच्छा खासा तादा, तादाद जो है ग्रेन्स की Ukraine और Russia से आने वाली थी। सो हेवीली जो प्राइसेस हैं जो बढ़ चुके हुए थे उन्हें नीचे लाने के लिए, ग्लोबल फूड क्राइसिस को अवॉइड करने के लिए भी ये इनिशिएटिव लिया जा चुका हुआ था। कहा जा रहा है कि जो वीट के प्राइसेस हैं जो कि ब्रेड का मेन इंग्रेडिएंट है वो 17% फॉल हमें इस आ, साल देखने को मिला और कॉर्न में भी 26% हमें प्राइस फॉल देखने को मिला, जस्ट because ये डील हमने साइन करवाई हुई थी। अब जाहिर सी बात है कि यूक्रेनियन ग्रेन जो है वो डायरेक्ट रोल, रोल प्ले करता है फूड, ग्लोबल फूड क्राइसिस को अवॉइड करने में। लगभग दुनिया का 2.2% सप्लाई या फिर seven lakh twenty five thousand two hundred tons wheat जो है वो शिप किया जा रहा है थ्रू this safe corridor. और United Nations World Food Programme भी दरअसल इस प्रोग्राम का एक हिस्सा माना जा रहा है जो कि वीट या वगैरह फ्रूट ग्रेन्स यहाँ से ले रहा है और इथियोपिया, सोमालिया और यमन जैसे फूड स्टार्ड नेशन को भेज रहा है। अब क्वेश्चन यहीं पर है कि Russia ने इस डील को टर्मिनेट क्यों किया, क्योंकि Russia की सहमति के साथ ही यह डील साइन किया गया था। Russia का कहना यह है कि कई महीनों से जो एक्सटेंशन की डील एक्सटेंड करने की जो कंडीशंस हम रख रहे थे वो फुलफिल अभी भी नहीं हुए। रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने लास्ट वीक ही कहा हुआ था कि हम चाह रहे थे कि रशियन एग्रीकल्चरल बैंक पर जो वेस्टर्न सैंक्शंस लगाए गए हैं उन्हें सबसे पहला एंड करो। दूसरा, एग्रीकल्चरल सप्लाईज और पार्ट्स, एग्रीकल्चरल मशीनरी और उनके पार्ट्स जो सप्लाई हमें आ, करवा रहे थे इंटरनेशनल लेवल पर उसे फिर से रीअज्यूम किया जाए, उस पर भी सैंक्शंस हटाया जाए। साथ ही साथ इंश्योरेंस और री इंश्योरेंस पर भी जो रिस्ट्रिक्शंस रखे गए हैं उन्हें भी हटा दिया जाए।
और दूसरा क्या है, अमोनिया पाइपलाइन का भी रीअजम्पशन यहाँ पर किया जाए। और दूसरा, जो भी रशियन फूड और फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट्स कंपनी है जिन पर, जिनके असेट्स पर फ्रीज और ब्लॉक किए गए वो अनब्लॉक किया जाए और उन असेट्स पर फ्रीज वगैरह जो है वो भी हटाया जाए। हम बार बार ये डिमांड कर रहे हैं, कोई भी हमारी ये डिमांड सुन नहीं रहा है। बिकॉज ऑफ दैट अब इस इंटरनेशनल लेवल पर रिपरकशंस दिखाने वाली इस डील से हम खुद को टर्मिनेट कर रहे हैं। अभी रुक कर देखना होगा कि आगे क्या कुछ डिस्कशंस होंगे और रिजल्ट क्या क्या होगा। ये थी चंद बातें आपको इस वीडियो में जाननी थी। वीडियो को एंड करने से पहले आप सभी को एक और बार याद दिला दूं कि SSBCrackExams के पास ssb interview से related full fledged online course available है। हर महीने इसके नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इंफॉर्मेशन जरूर शेयर कीजिएगा। Apart from that, we provide you courses like NDA, CDS, AFCAT and Warrior. 10 is a code which you should use so that you get 10% discount. Meet you next time. Until then, stay healthy, stay safe. Thank you for watching my video. Jai Hind.
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, nda, cds, afcat जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।